दोस्तों आपने देखा होगा कि हर कारुबारी अपने गरहाकों को लुभाने के लिए कभी-कभी महेंगे सामानों पर कुछ इनाम भी रख देता है लेकिन लोटी थोड़ा सा अलग है यहां लोग रातो रात सडक से क्रोड़पती बन सकते हैं और क्रोड़पती से सडक पर भी आ सकते हैं लेकिन क्या आपने कभी सुना है कि लोटी जीतने पर आपको इनाम में पैसे नहीं बलकि लड़की दी जाएगी सायद नहीं पर यह सच है एक ऐसा देश भी है जहां लोटी जीतने वालों को इनाम में कोवारी लड़किया दी जाती है बता दे कि ये मामला ब्राजील के एंक्रियू जिलहादा सेर का है जहां 2015 में ये सच सामने आया और जब से ये सच सामने आया है तब से इस देश की बेस्टी हो रही है और सरकार पर दबाव है कि उनकी नाक के नीचे इतना गिनोना काम कैसे हो रहा था और उन्हें खबर तक नहीं लगी आप सुनकर चोग जाओगे कि ये अपराद सिर्फ 500 रुपे के लिए क्या जाता है जा स्टोरिये टिकट के सोदे में कुमवाली लड़कियों को दाव पर लगाते हैं एक काला सच ये भी है कि ब्राजील वेश्यवरती के मामले में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश है और यहां बड़े पैमाने पर वेश्यवरती का काम होता है दरसल लोग अपना पेट पालने के लिए अपनी बच्चियों को इस गिरोंने काम में उतार देते हैं लड़कियों को दाव पर लगाने बाला ये खेल ब्राजील के ग्रामीन इलावकों में ज्यादा खेला जाता है और इसे रैफल्स और बिंगो नाम के फेमस खेल भी जुड़े हुए हैं लेकिन दोस्तों सवाल यही है कि क्या इसा करना सही है अपनी राय कमेंट में जुरू बताएं और ऐसी खबरों को सबसे पहले जानने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेर करना बिलकुल ना भूलें धन्यवाद